Hello everyone, a very good afternoon, welcome to Adda 24/7। मेरा नाम है संदीप और हम लोग जुड़ गए हैं आज के IBPS AFO के सेशन में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मेज के बारे में, ठीक है। सो जो Crop Production है, मेज के Crop Production टेक्निक्स है वो क्या क्या है, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हमारे एग्जाम में आ सकते हैं, ओके। तो उन सबको हम लोग आज देखने वाले हैं, ठीक है। सो एक बार गाइस फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए और सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, आपके जितने भी एग्रीकल्चर ग्रुप्स हैं वहाँ पर एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, ओके। और आप लोगों के लिए एक न्यूज़ है, कल हम लोगों ने बहुत you know kind of plannings वगैरह किए हैं एग्रीकल्चर के लिए। सो, बहुत जल्दी हम लोग आप लोगों के लिए, जैसे आप लोग पूछते थे कि सर फाउंडेशन वगैरह, फाउंडेशन बैचेस हों ताकि हम साल भर तैयारी कर सकें आने वाले एग्रीकल्चर एग्जाम्स के लिए, इस तरह के फाउंडेशन बैचेस की हम लोग प्लानिंग कर रहे हैं, चाहे वो आपके जो स्टेट के एडीओ के एग्जाम्स होते हैं उनके लिए हो, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर या फिर नाबार्ड के लिए हो या agriculture field officer के लिए हो, ठीक है। प्रॉपरली हाँ एडीओ में तो ठीक है, नाबार्ड और एएफओ जितना मैटर कंटेंट नहीं पूछा जाता है, लेकिन जिसके लिए भी जो जिस टाइप का मैटर चाहिए, जिस टाइप का कंटेंट चाहिए, उससे रिलेटेड हम लोग यहाँ पे तैयारी बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। सो आज फिलहाल हमारा ये एएफओ का सेशन जहाँ पर हम लोग पढ़ने वाले हैं मेज, ओके। सो मेज के बारे में देखते हैं, आइए फटाफट आ, से एक बार कनेक्ट हो जाते हैं। Hi Ansari, welcome to the session. चलिए सो स्टार्ट करते हैं सेशन को। वेरी गुड आफ्टरनून प्रदीप। आ, तो जो आज का सेशन है इसमें हम लोग मेज के बारे में देखने वाले हैं। सो क्या क्या है यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मेज के बारे में, उसके बारे उससे वहाँ पे यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। क्या बात है आज इसको क्या दिक्कत है, हाँ ओके। सो पहले तो यार बॉटनिकल नेम जिया मेज, क्या है बॉटनिकल नेम यहाँ का, जिया मेज। फैमिली की बात करें तो फिर फैमिली वही ग्रामीण पोएसी है, सीरियल वाला, ठीक है, सीरियल वाला फैमिली है, यहाँ पे कोई दूसरा फैमिली नहीं है मेज के लिए, क्योंकि मेज भी एक सीरियल क्रॉप ही है, ठीक है। तीसरा अगर क्रोमोसोम नंबर की बात करें तो two N is equal to twenty है, यहाँ पे कितना है, two N is equal to twenty. चौथा अगर बात करें ओरिजिन के बारे में तो फिर ये मेक्सिको ओरिजिन है या फिर आप सेंट्रल अमेरिका भी लिख सकते हो, ठीक है, दोनों ही सही है यहाँ पे, चाहे वो सेंट्रल अमेरिका हो चाहे वो मेक्सिको हो, ओके। सत श्री अकाल sir, hi hi Himanshu, okay, welcome to the session. Next, hi Pramod, computer की क्लास ये FSSAI की क्लास नहीं है हिमांशु, ठीक है। बाय द वे कंप्यूटर की क्लास आपके टी, आप, आपके टीचर जो आपके टीचर हैं, ठीक है, मैम के यहाँ कुछ इश्यूज है इसलिए कंप्यूटर की क्लास नहीं है, ma'am is not available, okay. Next, अब इसको कहते हैं मेज को क्या कहते हैं, क्वीन ऑफ द सीरियल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, क्वीन ऑफ द सीरियल्स, ध्यान रखिएगा, ठीक है। किंग ऑफ द सीरियल्स किसको कहते हैं गाइस, कम ऑन फटाफट बताओ।
Come on come on come on, क्या है ये? तो क्वीन है, तो किंग कौन है? किंग ऑफ सीरियल्स व्हीट। ठीक है, आगे बढ़े, चलो। सो प्रोटीन कंटेंट की बात करें तो मेज में जो प्रोटीन है उसका नाम है जीन। क्या है? जीन, Z E I N। और जो प्रोटीन कंटेंट है वो है टेन परसेंट। कितना है यहाँ पे protein content? Ten percent. Clear? Next, very good, very good Pragati, Ankit, Pramod, okay, very good afternoon Pooja, good afternoon Pragati, welcome to the session. Wheat, very good Pradeep, okay, yes Neeraj Pal. Next, maize protein. अच्छा, मैंने आप, मैं आपको हर क्लास में बताता हूँ कि जो एमिनो एसिड्स होते हैं वो होते हैं बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ प्रोटीन। ठीक है, कहीं पे यहाँ पे बहुत सारे एमिनो एसिड्स मिलके प्रोटीन बनते हैं। तो जो यहाँ पे जो प्रोटीन है जीन, अब जीन में दो ऐसे एमिनो एसिड हैं जो डेफिशिएंट है, मतलब बहुत कम अमाउंट में है, वो है ट्रिप्टोफैन एंड लाइसिन। ठीक है, क्या है यहाँ पे? Tryptophan and lysine. Next, lysine से रिलेटेड यहाँ पे वेराइटीज भी हैं, जैसे आपको पता होगा प्रोटीना नाम का एक वेराइटी है, ठीक है, जिसमें लाइसिन फोर परसेंट पाया जाता है। कितना पाया जाता है? फोर परसेंट पाया जाता है। ये एक इंप्रूव्ड वेराइटी है जहां पर लाइसिन के कंटेंट को एनहांस किया गया है। क्लियर? नेक्स्ट अगर बात करें ऑयल कंटेंट, कॉर्न ऑयल भी मिलता है, हालांकि इंडिया में पॉपुलर नहीं है लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज में पॉपुलर है, कॉर्न ऑयल भी यूज किया जाता है। ठीक है, और इसका जो परसेंटेज है ये फोर परसेंट, फोर परसेंट जो है ऑयल आपको मिलता है कॉर्न में। Okay, yes, very good Ankit, lysine and tryptophan. Next, sing with me, wheat, right. Okay, male inflorescence, inflorescence क्या है? अगेन बता देता हूं मैं, अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स। क्या है? अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स। ठीक है, इसको हम कहते हैं इन्फ्लोरेसेंस। ओके, जो मेल इन्फ्लोरेसेंस है, जो मेल फ्लावर पार्ट है उस वो है टैसल, और यहीं पे जो इन आ, आपका फीमेल इन्फ्लोरेसेंस पार्ट है वो है सिल्क। क्लियर? नेक्स्ट, एक बार यहाँ पे आप पिक देख लो, ये है आपका टैसल जो कि मेल इन्फ्लोरेसेंस पार्ट है, ये है सिल्क जो कि फीमेल इन्फ्लोरेसेंस पार्ट है। Got it? ये दोनों यहाँ पे पिक्चर हैं टैसल एंड सिल्क के। ओके, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, आ, हाँ, शक्ति रतन, बहुत सारे इंप्रूव्ड वेराइटीज हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं जो मेज का क्लासिफिकेशन है गाइस, जो मेज का क्लासिफिकेशन है, मेज में यहाँ पे टोटल सात डिफरेंट कैटेगरी या फिर सात डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेज आपको मिलेगा। अगर मैं पहले की बात करूं तो ये है यहाँ पे फ्लिंट कॉर्न। क्या है? Flint corn. फ्लिंट कॉर्न का साइंटिफिक नेम क्या होता है? जिया मेज इंड्यूराटा। ठीक है, क्या है? जिया मेज इंड्यूराटा। ये सबसे कॉमनली इंडिया में इसी को प्रोड्यूस किया जाता है, इसको यूज किया जाता है कॉर्न फ्लोर में। मक्के की रोटी आप खाते हो, मक्के का आटा होता है, वो मक्के का आटा इसी स्पीसीज से बनता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, जिया मेज इंड्यूराटा फ्लिंट कॉर्न जो कि सबसे ज्यादा इंडिया में कल्टिवेट किया जाता है। ठीक है, और इसी से जो कॉर्न फ्लोर है वो इसी से बनता है। ठीक है, स्टार्च जो होते हैं मेज में वो यहाँ पे दो टाइप्स के आपको मिलेंगे, एक है आपका हार्ड स्टार्च, दूसरा है क्या चीज, सॉफ्ट स्टार्च, ठीक है, hard starch and soft starch. अगर मैं बात करूं हार्ड स्टार्च की तो जो इंड्यूराटा है इसमें हार्ड स्टार्च ही होता है मोस्टली, सॉफ्ट स्टार्च नहीं होता है। सॉफ्ट स्टार्च सबसे सबसे ज्यादा आपको कहाँ मिलेगा, स्वीट कॉर्न में, ठीक है। स्वीट कॉर्न अगर आपने देखा होगा, आ, आप रॉ भी इजीली खा, रॉ भी आप उसको खा लेते हो, कोई खराब टेस्ट ऐसा नहीं होता है कि टेस्ट खराब होता है, रॉ जैसा लगता है, ऐसा कुछ नहीं होता है। काफ़ी स्वीट भी होता है और काफ़ी सॉफ्ट भी होता है अपने रॉ कंडीशंस में भी। बॉयल करके खाने की जरूरत, बॉयल कर बॉयल करके खाने की तो अलग बात है, लेकिन जब आप रॉ भी उसको कंज्यूम करोगे तब भी आपको बहुत ही सॉफ्ट रहता है ये। ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग, तो इसमें भी यही लिखा है, commonly cultivated in India, entire outer portion is hard starch, ठीक है। Very good evening Anupam, welcome to the session. तो अगर नेक्स्ट हम लोग देखें डेंट कॉर्न, क्या है यहाँ पे डेंट कॉर्न। डेंट कॉर्न की अगर बात करें तो साइंटिफिक नेम है वो है जिया मेज इंडेंटाटा। क्या है यहाँ पे, जिया मेज इंडेंटाटा है डेंट कॉर्न का साइंटिफिक नेम। इसी के साथ साथ जैसे इंड्यूराटा है, ठीक है, या फिर फ्लिंट कॉर्न है, जैसे इंडिया में बहुत ज्यादा कल्टीवेट किया जाता है, उसी तरह जो ये इंडेंटाटा है या फिर जो डेंट कॉर्न है ये ज्यादातर यूएसए में कल्टीवेट किया जाता है, ठीक है। देन इसमें क्या होता है ना कि आप इसका जो सेंटर वाला पोर्शन है, जो कर्नल है, ठीक है, जो दाने होते हैं, उसका जो सेंटर वाला पोर्शन है वहां पे आपको सॉफ्ट स्टार्च मिलेगा और जो बाहर वाला पोर्शन है वो हार्ड स्टार्च होगा। तो जैसे ही इसको सन ड्राइंग किया जाता है, जैसे इसको ड्राई किया जाता है, सुखाया जाता है धूप में, तो जो अंदर का सेंटर के पार्ट में जो सॉफ्ट स्टार्च होता है ना वो सूख जाता है। जैसे ही सूखता है, मान लो अगर ये सीड है तो सीड ऐसे बीच में से चपटा हो जाता है। क्या हो जाता है, बीच में से चपटा हो जाता है, जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि एक डेंट पड़ गया है इस पर, इसलिए इसको डेंट कॉर्न कहा जाता है, ठीक है। Uh, dent corn Zea mays indentata mostly cultivated in USA. The soft starch present uh, in the core at the core of the kernel dries up and contracts or shrinks, giving it a dent like appearance. ठीक है, क्लियर? यस। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। uh, अब बात करते हैं हम लोग स्वीट कॉर्न की। साइंटिफिक नेम है जिया मेज सैकराटा। क्या है यहाँ पे, जिया जिया मेज सैकराटा है स्वीट कॉर्न, ठीक है। स्वीट कॉर्न की बात करूं, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि देखो कि जब आप हार्वेस्ट करते हो स्वीट कॉर्न को, यहाँ पे मॉइस्चर परसेंटेज बहुत ज्यादा मैटर करता है, क्योंकि अगर मॉइस्चर कम हो जाएगा तो स्वीट कॉर्न सूखा सूखा लगेगा, कोई मतलब नहीं बनता है, फिर स्वीट कॉर्न स्वीट कॉर्न जैसा नहीं लगेगा, राइट। सो जो स्वीट कॉर्न है उसको यहाँ पे सेवेंटी परसेंट सेवेंटी परसेंट मॉइस्चर पे हार्वेस्ट किया जाता है, ओके। और यहीं पे इसको किस किसके लिए यूज किया जाता है, कैनिंग इंडस्ट्री के लिए यूज किया जाता है। किसके लिए, कैनिंग इंडस्ट्री। जो आपको कैंड, आप, आप अगर कभी जाओगे सुपरमार्केट में, वहां पे आपको स्वीट कॉर्न के बॉटल्स भी मिलेंगे जो कैंड स्वीट कॉर्न्स हैं, ठीक है। तो कैनिंग के लिए आपको यूज किया कैनिंग के लिए यूजुअली यूज किया जाता है। दूसरे एग्जांपल्स क्या है, जैसे पाइनएप्पल आपको कैंड मिल जाएगा, मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो हमें इजीली दिखते हैं मार्केट में। मशरूम हो गया, ठीक है, ब्रोकली हो गया, लेट्यूस हो गया, ये सब चीज यूजुअली कैंड भी मिलता है, ओके।
Then अगर uh, बात करेंगे यहाँ पे और क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है, इससे बहुत सारे आर्टिफिशियल स्वीटनर्स भी बनाए जाते हैं, ठीक है, सॉरी आर्टिफिशियल स्वीटनर्स नहीं, uh, मतलब स्वीटनिंग एजेंट्स बनाए जाते हैं, ओके, जैसे आपने सुना होगा corn syrup, inverted corn syrup, ठीक है, ये सब बनाए जाते हैं। और इसी के साथ साथ इसमें जो विटामिन हैं ए और सी बहुत ज्यादा प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, so rich source of A and C. So moisture content and harvesting is 70%, used in canning industry and rich source of vitamin A and C. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है, फ्लोर कॉर्न, ठीक है, flour corn, okay, flour corn का साइंटिफिक नेम क्या है यहाँ पे, जिया मेज अमाइलेसिया, क्या है, जिया मेज अमाइलेसिया है, ओके। ये जो है कंप्लीटली, अच्छा यहाँ पर आ, हम लोगों ने तीन तीन टाइप के देखे, तो जो सॉफ्ट स्टार्च है यहाँ पे जिया फ्लिंट कॉर्न है ये, ठीक है, flour sorry flour flour corn में जो सॉफ्ट स्टार्च है वो काफी ज्यादा होता है, इसलिए यूजुअली इसको यूज किया जाता है फॉर फ्लोर पर्पस। इसको ग्राइंड करना ईजी हो जाता है, ठीक है, क्या करना ईजी हो जाता है, ग्राइंड करना ईजी हो जाता है। Hi Moni, welcome to the session, okay. Yes, this is called value addition. जो कैनिंग आप करते हो, जैम्स बनाते हो, पिकल्स बनाते हो, okay, these are all value addition, ठीक है, वैल्यू एडिशन करके प्राइस को बढ़ा दिया जाता है। वही मैंगो आप खा रहे हो किलो सौ रुपए का है, वहीं पे अगर आप मैंगो का जेली ले लोगे तो एक छोटा सा जेली का पैकेट यहाँ पे थर्टी या फोर्टी रुपीज का होगा, ओके। सो ये वैल्यू एडिशन से होता है, मतलब वैल्यू एडिशन से आप इसके प्राइस को भी अप कर सकते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट। तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे प्रेजेंट है एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और आप लोगों को बता देता हूँ कि एग्रीकल्चर के लिए स्पेसिफिक चैनल है अड्डा 24/7 का, जिसका नाम है agriculture adda247। एक बार सर्च कीजिए, ठीक है, 16,000 की फैमिली हो गई है हमारी, ठीक है, ज्वाइन कीजिए उसको, ओके। एंड uh, उसमें जितने भी अलग, लाइक अगर आप देखोगे तो 5 PM, 7 PM and 9 PM, ये तीन टाइम पे आपके और और भी एग्रीकल्चर के क्लासेस होते हैं जो सिर्फ agriculture adda 24/7 पे चलते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका जेनेटिक्स, यहाँ पे पैथोलॉजी और फिर हॉर्टिकल्चर, ओके। सो ध्यान रखिएगा ये सेशन है यहाँ पे, ओके। अगर आप अभी भी agriculture adda 24/7 के साथ नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, और ये जो एक्स्ट्रा सेशन सिर्फ और सिर्फ agriculture adda 24/7 पे होते हैं, इनके भी इनको भी आप अटेंड कर सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या बता रहा था, राइट, फ्लोर कॉर्न। नेक्स्ट आता है पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न खाने आप जाते हो, आप पॉपकॉर्न खरीदते भी हो, एक्टिव पॉपकॉर्न, छोटे छोटे एकदम बहुत छोटे छोटे कर्नल्स होते हैं, इजंट it. सो जो कर्नल का साइज होता है ना वो बहुत छोटा होता है, ओके। अगर आपने देखा होगा वो कर्नल बाहर से ब्राउनिश या गोल्डन कलर का दिखता है, ठीक है, लेकिन जब आप पॉपकॉर्न खाते हो पॉपकॉर्न के अंदर वाला हिस्सा गोल्ड हो जाता है, अंदर वाला हिस्सा ब्राउन होता है, बाहर वाला व्हाइट होता है। क्यों ऐसा होता है कि जब आप इसको बहुत हाई हीट या प्रेशर में जब इसको आप कुक करते हो ना, ठीक है, 170 डिग्री सेल्सियस के प्रेशर पे, तो ये क्या होता है, अंदर का जो वाटर है वो अचानक से यहाँ पे एक्सप्लोड होता है स्टीम बन के। स्टीम बन के जब ये एक्सप्लोड होता है तो जो बाहर वाला पोर्शन है वो कंप्लीटली टर्न होके, अंदर वाला पोर्शन कंप्लीटली टर्न होके बाहर निकल जाता है और ये फूल जाता है, जिसकी वजह से आपको पॉपकॉर्न का बाहर वाला हिस्सा वाइट दिखता है और अंदर वाला हिस्सा अगर आप देखोगे तो ब्राउनिश या गोल्डन कलर का दिखता है, लेकिन जो नॉर्मल कर्नल है आपका उसका बाहर वाला हिस्सा ही यहाँ पे ब्राउन या गोल्डन कलर का दिखता है। Got it guys? So kernels are extremely small. When heated to 170 degree Celsius, the grain swells and bursts, turning inside out. ठीक है, जो ग्रेन होता है क्या होता है यहाँ पे स्वेल हो जाता है, बर्स्ट हो जाता है, जो इनसाइड है वो ऐसे आ, मतलब पलट जाता है। ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़े। अरे नहीं नहीं, वॉक्सिकॉन यहाँ पे रह गया। यहाँ पर आप आप लोग अगर देखोगे तो ये फिफ्थ है यहाँ पे वॉक्सिकॉन। वॉक्सिकॉन का क्या है यहाँ पे जिया मेज सेराटिना, ठीक है, इसको कंज्यूम नहीं किया जाता है। इसका जो अपीयरेंस होता है काफी शाइनी और वॉक्सी अपीयरेंस होता है, ठीक है, और इसको यूजुअली पेपर इंडस्ट्री या फिर टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। Kernels have a waxy appearance used in textile and paper industry. Last में आता है पॉडकॉर्न, ठीक है, पॉडकॉर्न जो कि है जिया में जिउनिकाटा। क्या है? जिया में जिउनिकाटा, ओके, काफी पुराना स्पीसीज है ये, ओके, अब इसको आ, नहीं किया जाता है कल्टीवेट, ओके। ये हस्क टाइप है, मतलब इसके बाहर वाला जो कोटिंग है, नॉर्मली आपको मेज में आ, हर एक कर्नल पे कोटिंग नहीं मिलेगा, लेकिन इसका जो स्पीसीज है एक कोटिंग मिलेगा जिसको हम हस्क कहते हैं, ठीक है। तो ये हस्क टाइप है, प्रिमिटिव टाइप है और not cultivated any more. Clear. Next आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं इंपॉर्टेंट वेराइटीज में, ठीक है। मेज में वेराइटीज में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डबल क्रॉस, अभी आप उमे मैम के क्लास में आप जेनेटिक्स पढ़ रहे हो, उसमें double cross hybrid, single cross hybrid क्या है ये सब भी पढ़ने वाले हो, ठीक है। तो अगर मैं मेज के बारे में बात करूं तो यहाँ पे एक तो सिंगल क्रॉस हाइब्रिड इंपॉर्टेंट है, एक है आपका सिंगल क्रॉस टेक्निक, एक है आपका डबल क्रॉस टेक्निक, ठीक है। जो सिंगल क्रॉस टेक्निक है वो कि, कि, आ, कौन है यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए थे? शल एंड ईस्ट, ठीक है, G H Shull and E M East, right. और डबल क्रॉस टेक्निक को इंट्रोड्यूस किए थे जोन्स, ओके, डी एफ जोन्स। और डबल क्रॉस टेक्निक एक ऐसा टेक्निक है जिसमें यू, जो कि यूजुअली सबसे ज्यादा यूज भी किया जाता है और इसमें जितने भी हमारे पास हाइब्रिड है वो मोस्टली डबल क्रॉस हाइब्रिड्स भी है, ठीक है। अगर एग्जाम्पल ले तो गंगा 101 सबको पता है, ठीक है, गंगा 101 यहाँ पे सबको पता है। उसके साथ साथ गंगा 1 है, रंजीत है, डेकन है, तो ये जितने भी आप देख रहे हो, okay, just a minute guys, चलो सो आगे बढ़ते हैं।
क्लियर। सो अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो आ, क्या पढ़ रहे थे, right, so double cross hybrid के बारे में पढ़ रहे थे। सो ये जो डबल क्रॉस हाइब्रिड है यहाँ पे, ओके, जो डबल क्रॉस हाइब्रिड है यहाँ पर क्या है कि डीएफ जोन्स, डीएफ जोन्स इसको इंट्रोड्यूस किए थे और इंडिया, इंडिया के हर जगह डबल क्रॉस हाइब्रिड टेक्निक काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो डबल क्रॉस हाइब्रिड के बारे में बात करेंगे तो गंगा 101, गंगा 1, डेक्कन, रंजीत, ये पहले हाइब्रिड्स थे जो डबल क्रॉस हाइब्रिड थे और इंडिया में रिलीज किए गए थे, ठीक है। Next, so hybrid maize introduced by G.S. Sull and E.M. Mist by using single cross technique. Double cross technique is mostly used in India and it was proposed by D.F. Jones. Double cross hybrids released in India, Ganga 1, Ganga 101, Deccan and Ranjit. Okay, आगे बढ़ते हैं। प्रोटीना बताया था ना मैंने आपको प्रोटीना के बारे में, 4% लाइसिन कंटेंट होता है, सिंथेटिक वेराइटी एम्बर है, ओके, और क्यूपीएम क्वालिटी प्रोटीन मेज, क्या है यहाँ पे क्वालिटी प्रोटीन मेज, इनमें प्रोटीन का कंटेंट एनहांस्ड होता है, जैसे कि शक्तिमान 1, शक्तिमान 2 एंड एचक्यूपीएम। एचक्यूपीएम का फुल फॉर्म क्या है, high quality protein maize, high quality protein maize, ठीक है। Next seed rate, okay, seed rate के बारे में बात करते हैं कि ये जो सीड रेट है यहाँ पे अलग अलग है, ठीक है। अगर मैं नॉर्मल वैरायटी की बात करेंगे, कोई भी वैरायटी आप ले लो, ठीक है, तो 15 टू 20 केजी पर हेक्टेयर का सीड रेट है। हाइब्रिड्स की बात करेंगे तो थोड़ी सी यहाँ पे सीड रेट बढ़ जाता है क्योंकि स्पेसिंग कम हो जाता है, ठीक है, 25 टू 25 केजी पर हेक्टेयर। और अगर फॉडर पर्पस की बात करेंगे तो यहाँ पे 40 टू 50 केजी पर हेक्टेयर का यूजुअली सीड रेट रहता है, ठीक है। सोइंग डेप्थ की बात करेंगे तो 4 टू 5 सेंटीमीटर और अगर स्पेसिंग की बात करेंगे तो 60 टू 60 बाय 20 25 सेंटीमीटर, मतलब रो टू रो स्पेसिंग यहाँ पे 60 सेंटीमीटर होगा और प्लांट टू प्लांट स्पेसिंग जो है वो 20 टू 25 सेंटीमीटर होगा, ठीक है। और सोइंग डेप्थ आपका 4 टू 5 सेंटीमीटर, जनरली 5 सेंटीमीटर मेंटेन किया जाता है। ठीक, वो कैसे हो गया यार, just a minute, great, okay. So guys seem like seems like कि थोड़ा सा यहाँ पे पीपीटी में गड़बड़ हो गया है and just let me check. PPT incomplete है, ना ही इसमें एमसीक्यूज हैं और ना ही इसमें बाकी के कंटेंट है, तो एक बार देख लेते हैं। कंटेंट तो मैं लिख के कर दूंगा बट एमसीक्यूज का दिक्कत हो जाएगा, just let me check once.
Just a minute guys. तो सीम्स लाइक कि कुछ कंटेंट मिसिंग है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, जो मतलब कंटेंट है वो तो मैं बता देता हूँ, ओके। बाकी का जो एमसीक्यूज वगैरह है वो तो मुझे इस पीपीटी में है नहीं, तो एमसीक्यूज तो बिना यहाँ पे बोर्ड के मुश्किल हो जाएगा, बट हाँ जो टॉपिक है उसको हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या क्या हम लोगों ने नहीं पढ़ा, क्या क्या हम लोगों ने पीपीटी में नहीं पढ़ा वो देखते हैं। सर ऐसा क्यों लग रहा है नाबार्ड से थोड़ा टफ है एएफओ का, क्या ऐसा है? जी हाँ, टफ इसलिए लग रहा है क्योंकि एएफओ में ज़्यादा चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। नाबार्ड के कंपैरिजन में अगर आप देखोगे, नाबार्ड का फेज वन के कंपेयर करोगे ना, तो एएफओ में आपको ज़्यादा चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। चलो अब तो जो जो पीपीटी में नहीं है वो पढ़ते हैं। अरे पहले तो सॉइल, सॉइल लोमी सॉइल चाहिए। कैसा सॉइल चाहिए? Loamy soil. पीएच की बात करते हैं तो 6.5 से लेके 7.5 पीएच चाहिए। कितना चाहिए? 6.5 से लेके 7.5 का पीएच चाहिए। किसके लिए? यहाँ पे मेज के लिए, ओके। बाकी फिर सीजन के बारे में बात करते हैं गाइस। सीजन जब तक मैं लिख रहा हूं आप लोग भी चाहो तो आंसर दे सको, खरीफ सीजन। लेकिन कौन से स्टेट में रबी सीजन प्रिफर किया जाता है? रबी सीजन मेज कौन से स्टेट में प्रिफर किया जाता है बताओ? रबी सीजन मेज कौन से स्टेट में प्रिफर किया जाता है? Anyone, any idea? Yes, AFO का सीड रेट भी आया था। बहुत सारे क्वेश्चन है यार। देखो अब मतलब agronomy सॉइल साइंस अब की बार अच्छे से मतलब पढ़ना है, क्योंकि यूजुअली क्वेश्चंस भी आ जाते हैं काफी इसमें, इस, इस दो पोर्शन में स्पेशली, ठीक है। चलो क्या होगा रबी सीजन में, कौन से स्टेट में, कौन से स्टेट में?
कौन सा स्टेट है? Very good Sayak, very good, Bihar, ठीक है, बिहार। और इसको कहा जाता है रबी मेज। क्या कहा जाता है इसको? रबी मेज कहा जाता है। ऑप्टिमम टेम्परेचर की बात करते हैं, देखो मैं हमेशा बोलता हूं कि टेम्परेचर को क्लाइमेट के साथ कोरिलेट करने की कोशिश करो। खरीफ है, ठीक है, जून जुलाई के महीना है, तो किस टाइम पे होगा? 30 से 32 डिग्री का, 32 डिग्री सेल्सियस का यहाँ पे टेम्परेचर चाहिए। कितना चाहिए? 32, 32 डिग्री सेल्सियस का temperature. Okay, then seed rate हो गया। अच्छा सीड रेट तो हो गया, लेकिन यार सीड का जो सोइंग का मेथड है वो क्या है? ओके, सोइंग का मेथड क्या है? सोइंग मेथड ड्रिलिंग या डिबलिंग। लाइन सोइंग ही किया जाता है। क्या किया जाता है? लाइन सोइंग, ब्रॉडकास्टिंग नहीं किया जाता है मेज को। ब्रॉडकास्टिंग करोगे तो क्रॉप, क्रॉप का सत्यानाश हो जाएगा। ओके, सो ब्रॉडकास्टिंग नहीं किया जाता है, ड्रिलिंग या फिर डिबलिंग किया जाता है। किसमें? पैडी में, सॉरी मेज में, पैडी बोल रहा हूं मैं। <laughs> ओके, सो ये हो गया आपका। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे यार, और क्या रह गया? Critical irrigation stage, critical irrigation stage कौन सा है? टैसलिंग एंड सिल्किंग। क्या है ये स्टेजेस? जो आपके टैसल है मेल फ्लावर्स, सिल्क है फीमेल फ्लावर्स, जब वो लोग निकलते हैं ना, जो इमरजेंस होता है, ठीक है, the emergence of tassel is known as tasseling, the emergence of silk is known as silking. Okay, so to be honest अगर आप हॉर्टिकल्चर कवर करते और जेनेटिक्स भी तो it would have been easy. अरे नयन सर ले रहे हैं ना, नयन सर हॉर्टिकल्चर कर रहे हैं, ठीक है, और उम्मे मैम जेनेटिक्स भी कवर कर रहे हैं, ठीक है, सारे टीचर्स यहाँ पर आपके साथ जुड़े हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि यार मैं अगर, हाँ ठीक है, आज तक लास्ट के एक ईयर में जितने भी एग्रीकल्चर एग्जाम्स अड्डा 24/7 लाया है उसमें मैंने ही सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए हैं, लेकिन अब मैंने सोचा आपको ज़्यादा एफिशिएंसी चाहिए, मतलब अब मैं सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाऊंगा तो कहीं ना कहीं स्लो हो जाएगा चीज़ें, ठीक है। एक साथ अगर सबके सब्जेक्ट स्टार्ट होंगे तो आप लोगों के लिए फायदा है ये। ओके, क्या हो गया? हाँ हाँ done, okay right, okay so critical stage हो गया, देन सोइंग मेथड हो गया। सो आई होप सो सारे, अच्छा कुछ कुछ ए, एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है, देखो यहाँ पे। अच्छा पेलाग्रा के बारे में पता है? पेलाग्रा ये ना एक न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर है। क्या है ये? न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर। क्यों होता है, क्यों होता है ये न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर?
वाई? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं मुन्ना। देखो सो न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर यहाँ पे होता है विटामिन बी थ्री के डेफिशिएंसी की वजह से। विटामिन बी थ्री डेफिशिएंसी क्या है? विटामिन बी थ्री नियासिन, ठीक है, नियासिन की डेफिशिएंसी की वजह से होता है यहाँ पे। क्लियर? तो ये हो गया यहाँ पे पेलाग्रा के बारे में। और इसके अलावा और क्या है हमारे पास जानने को? ये तो हो गया विटामिन बी थ्री डेफिशिएंसी। अच्छा, जिंक में एक होता है white bud, white bud disease होता है जो जिंक में डेफिशिएंसी की वजह से होता है। व्हाइट बर्ड डिजीज किस लिए होता है? एनीवन, कौन से डेफिशिएंसी के लिए होता है ये? वेरी गुड, जिंक डेफिशिएंसी, ठीक है, जिंक डेफिशिएंसी की वजह से होता है व्हाइट बर्ड डिजीज। और आ, आपका जो मेज है उसमें एक और प्रोमिनेंट डेफिशिएंसी देखने को मिलता है जो कि है फॉस्फोरस डेफिशिएंसी। क्या देखने को मिलता है? Phosphorus deficiency. तो फॉस्फोरस डेफिशिएंसी की अगर हम लोग देखेंगे तो पर्पलिंग, जो लीफ मार्जिन होते हैं ना, वो पर्पल कलर के हो जाते हैं, पल्पर पर्पल कलर लीफ मार्जिन्स। लिख के क्लास करने में भी अलग ही मजा है, ठीक है। बस पीपीटी एक टाइम सेवर है, टाइम को सेव करने के लिए लिखने में टाइम ना जाए इसलिए पीपीटी है, वरना लिख के क्लास कर, अगर टाइम होता थोड़ा सा ज्यादा तो लिख के क्लास करने में अलग ही मजा है, मतलब मुझे मजा आता है, आपका पता नहीं। ओके सो यार ये है यहाँ पे जिंक डेफिशिएंसी के बारे में। सो आई होप सो कि जितने भी पॉइंट्स थे मेज के वो कंप्लीट हो गए। I am really sorry कि आज पीपीटी गड़बड़ हो गया जिसकी वजह से एमसीक्यू भी नहीं हो पा रहा है, ठीक है। ये जो हालांकि कंटेंट जो थे, कंटेंट तो मैंने लिखवा लिया, लेकिन एमसीक्यू ऑब्वियसली एक एक लिखवा लिखवा के करेंगे तो मुश्किल से आधे घंटे में पांच एमसीक्यूज ही कवर कर पाएंगे। कोई नहीं, हम लोग एमसीक्यूज कवर कर, मतलब इनके जितने भी क्रॉप में एक पूरा एक क्लास सिर्फ करूंगा एमसीक्यूज का, जहां पे आपको मतलब कोई कंटेंट नहीं होगा, सारे क्रॉप्स के एमसीक्यूज होंगे, एक दो क्लास करके सारे एमसीक्यूज कवर करेंगे, ठीक है। या फिर ऐसा भी कर सकते हैं कि जितना सैटरडे आज इस इस हफ्ते सैटरडे तक जितने भी क्लासेस हो रहे हैं, मंडे से उसको हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे एक्स्ट्रा इसको कवर कर सकते हैं, मतलब जितने भी एमसीक्यूज हैं इनसे रिलेटेड उसको हम कवर कर सकते हैं मंडे ट्यूसडे लेके एक दो दिन, ठीक है। तो आज का क्लास हमें यहीं पे रोकना पड़ेगा, लेकिन जितने भी Students Adda247 के मेन चैनल पे कनेक्टेड हैं, रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि एग्रीकल्चर के लिए agriculture adda247 का चैनल है, प्लीज़ वहाँ पे जुड़िए हमारे साथ, सेशंस वहाँ से किया कीजिए, क्योंकि आपके जो एक्स्ट्रा सेशंस है एग्रीकल्चर में 5 PM, 7 PM, 9 PM, ये आपको कोई और चैनल पे नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ agriculture adda247 चैनल पर ही मिलेगा। Agriculture Adda 24/7, इसी चैनल पे मिलेगा ये, ठीक है। तो काइंडली आके ये सेशंस यहाँ पे आ, किया कीजिए, रोज होते हैं, रोज 3:30 PM मेरा session, 5 PM Ume ma'am genetics session, 7 PM Daraksha ma'am pathology session, 9 PM horticulture Nayan sir session, okay. और इसके बाद गाइज ओके, आप लोगों को जो बैच है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है, ओके। अगर आप अभी भी ज्वाइन कर रहे हो तो आपको कुछ क्लासेस रिकॉर्डेड मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है। और बाकी के जितने भी दिसंबर सत, सॉरी जनवरी 25 तक जितने भी क्लासेस हैं वो आपको यहाँ पर लाइव मिलेंगे, ठीक है। सो अभी आपका टू आवर्स का मेंस का क्लास हो रहा है और थ्री आवर्स का प्री का क्लास हो रहा है। दिसंबर 27 के बाद, मतलब आपके प्री के बाद यहाँ पे आपके फोर आवर्स के मेंस के क्लास होंगे, ठीक है, क्योंकि प्री तो तब चाहिए नहीं होगा, तो मेंस के क्लास होंगे। तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो अड्डा 24/7 के वेब स्टोर या ऐप स्टोर, ऐप स्टोर में ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा, इसलिए ऐप स्टोर में जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। जो कोड आपको यूज़ करना है बैच, चाहे टेस्ट सीरीज चाहे ई बुक, कुछ भी परचेस करने के लिए, वो है वाई टू नाइन वन, ठीक है। और यहाँ पे जब आप स्टोर में जाओगे तो यहाँ पे आपको और तीन फैकल्टीज के इमेजेस भी मिलेंगे, प्लस यहाँ पे ई बुक्स और टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेगा, ओके। आपकी प्लेलिस्ट रिकॉर्ड होती है क्या? ये मुन्ना प्लेलिस्ट भी रिकॉर्ड होता है। क्लियर? क्लियर? चलो ठीक है, चलो सो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, good bye and stay safe.